हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। ganesh hiwarkar, जो कि आप जानते हैं सुशांत सिंह राजपूत के दोस्त हैं और बहुत दिनों से सुशांत सिंह राजपूत के जस्टिस के लिए लड़ाई कर रहे हैं। तो तीन दिन पहले ganesh hiwarkar के ट्विटर अकाउंट पे और बाकी उनके जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उस पे एक फ़ोटो अपलोड किया गया था और उस फ़ोटो में दिखाया गया था कि खून बिखरा हुआ है फर्श पे, यानी कि ब्लड बिखरा हुआ है फ्लोर पे। और एक नवीन नाम के व्यक्ति ने उस पे लिखा था कि ganesh hiwarkar पर अटैक हुआ है और ऐसा प्रतीत हो रहा था कि ये जो खून निकला है ganesh hiwarkar के उस अटैक के कारण जो इंजरी हुई है उसके कारण यह खून निकला हुआ है। और उस पोस्ट में स्टूडियो की भी बात की गई थी, यानी कि ganesh hiwarkar के स्टूडियो की बात की गई थी। तो ऐसा लग रहा था कि स्टूडियो में अटैक हुआ है और ये जो खून निकला है उसी अटैक के कारण ganesh hiwarkar को काफ़ी सीरियस इंजरी हुई है और उसी कारण ये खून निकला हुआ है। तो सोशल मीडिया पे बहुत सारे लोग ऐसे कमेंट कर रहे थे कि बहुत सीरियस इंजरी हुआ है, ganesh hiwarkar कहाँ पे हैं, क्या किस हालत में है, किसने अटैक किया। कुछ लोगों ने यह भी कहा कि ये फेक न्यूज़ है, ये जो ब्लड है ये सब फेक है, इसमें सब झूठी बातें हैं, इसमें सच्चाई नहीं है। तो दोस्तों, मैंने इस बारे में रिसर्च किया है। एज ए लीगल रिसर्चर आप जानते हैं कि मैं रिसर्च करता हूँ और जो सच्चाई है उसे निकालने की कोशिश करता हूँ। तो इस बारे में मैंने रिसर्च की है और जो नतीजा निकल के आया है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में। तो सबसे पहले दोस्तों, आपको ganesh hiwarkar ने कल जो एक ईमेल भेजा है सीबीआई को, उन्होंने एक ईमेल भेजा है सीबीआई को और अपने ऊपर जो अटैक हुआ है उसके बारे में उन्होंने उसमें बताया है और साथ में उन्होंने यह भी कहा है कि उनकी रक्षा की जाए, उनको प्रोटेक्शन दिया जाए। तो ईमेल में देखिए क्या है, मैं आपको ब्रीफली बताता हूं ताकि आप समझ सकें कि वो जो खून दिखाया गया था फर्श पे बिखरा हुआ है उसमें कितनी सच्चाई है। तो ganesh hiwarkar ने सीबीआई को एक ईमेल भेजा है और साथ में एक कंप्लेंट, उन्होंने कंप्लेंट लिखा है और कंप्लेंट का जो कॉपी है उन्होंने उसको अटैच किया है उस ईमेल के साथ। तो कंप्लेंट में लिखा है कि 6 फरवरी के रात को उन पर चार लोगों ने अटैक किया उनके घर में घुस के। उन्होंने ईमेल में लिखा है, उस यानी कि कंप्लेंट में लिखा है कि उस समय वो घर में थे रात में और क्योंकि दरवाज़ा उन्होंने खोल के रखा हुआ था तो उस समय चार लोग उनके अंदर, घर के अंदर घुसे और उन पे अटैक किया, रॉड से, लोहे के रॉड से अटैक किया और उनके पैर में उन्होंने अटैक किया और पैर से काफ़ी खून निकला। ये उन्होंने लिखा है कंप्लेन में। रॉड से उनके पैर पर हमला किया गया और बहुत ही सीरियस इंजरी हुई और बहुत खून निकला उनके पैर से।
तो देखिए, ये बात तो सच है कि उन पे अटैक हुई थी, चार लोगों ने अटैक किया था और पैर में चोट आई थी और काफ़ी खून निकला था, ये उन्होंने कंप्लेन में लिखा है। और देखिए, ये कंप्लेन इसलिए मैं इसे सच मानता हूँ क्योंकि उन्हें, इन्होंने ये कंप्लेन सीबीआई को लिखा है। जब आप सीबीआई को कोई कंप्लेन लिखते हैं तो वहाँ पे आप झूठ नहीं लिख सकते, क्योंकि आप जानते हैं कि सीबीआई अगर इसकी इन्वेस्टिगेशन करती है और करेगी भी, और उसमें अगर झूठ पाया गया, आपने झूठे तथ्य फैक्ट्स दिए हैं, तो आपके ऊपर सीरियस कार्रवाई हो सकती है। इसलिए जब कोई सीबीआई को चिट्ठी लिखता है, कंप्लेन लिखता है, तो उसमें वो सच लिखेगा, झूठ नहीं लिखेगा, क्योंकि वो जानता है झूठ लिखेगा तो फंस जाएगा। तो ये बात सच है कि ganesh hiwarkar पर चार लोगों ने अटैक किया था, लोहे के रॉड से हमला हुआ था, पैर में इंजरी हुई थी और खून निकला था, ये बात सच है। इसके बाद क्वेश्चन उठता है कि अगर खून निकला था, अगर वो घर पे थे तो वो खून घर के फर्श पर बिखरा हुआ पाया जाएगा। लेकिन अगर उस ईमेल में बताया गया था कि स्टूडियो की बात की गई थी, तो अगर स्टूडियो की बात है तब तो वो उस समय स्टूडियो में नहीं थे, तो स्टूडियो में तो खून बिखरा हुआ नहीं मिलना चाहिए। तो देखिए, अगर वो जो फ़ोटो अपलोड किया गया है, अगर वो घर का फ़ोटो है, ganesh hiwarkar के घर का फ़ोटो है, तब तो ये बात सच है, क्योंकि अगर घर का फ़ोटो है तो उस समय घर पे अटैक हुआ था, ganesh hiwarkar के पैर में चोट आई थी और खून निकला था, तो वो खून जो निकला हुआ है वो सही है और वो ganesh hiwarkar के पैर से निकला हुआ खून है जो बिखरा हुआ है फर्श पे। लेकिन अगर वो फ़ोटो ganesh hiwarkar के स्टूडियो की है, ganesh hiwarkar की अगर स्टूडियो की फ़ोटो है, तब तो दोस्तों ये बात सच नहीं है, क्योंकि जब अटैक हुआ था तो ganesh hiwarkar ने ही अपने कंप्लेंट में लिखा है कि वो घर पे थे। तो अगर खून निकला है तो घर के फर्श पे बिखरा रहना चाहिए, ganesh hiwarkar के स्टूडियो के फर्श पे नहीं बिखरा रहना चाहिए। सेकंड बात ये भी है कि उन्होंने कहा है अपने कंप्लेन में कि उनके जो घर के में जो बैनर्स थे, पोस्टर्स थे सुशांत सिंह राजपूत के, वो सब फाड़ दिए गए। तो ये बात भी सच है, क्योंकि उन्होंने कंप्लेन में यह भी लिखा हुआ है कि उनके घर का जो बैनर्स था वो सब तोड़ गए, तोड़े गए थे और फाड़ दिए गए थे। तो दोस्तों, तो इस रिसर्च में जो निकल के आया है वो यही है कि अगर जो खून बिखरा हुआ है फर्श पे, अगर वो घर का है, घर का फ़ोटोस है, तब तो बात सही है, क्योंकि खून निकला था, काफ़ी खून निकला था as per the complain of Ganesh Hiwarkar. और लेकिन अगर वो स्टूडियो के फ़ोटो हैं, ganesh hiwarkar के स्टूडियो के फ़ोटो हैं, तब वो फ़ोटो सच नहीं है, सही नहीं है, क्योंकि खून जो निकला था वो उनके घर में निकला था, स्टूडियो में नहीं। अब यहाँ बात ये उठती है तो वो जो आ, पोस्ट किया गया स्टूडियो की बात बोलकर, तो इसमें ये क्या सच है या गलत है? तो दोस्तों देखिए, ganesh hiwarkar ने अपने कंप्लेंट में यह भी लिखा है कि उनकी जो सोशल जो मीडिया अकाउंट्स हैं वो हैक हो चुकी है। उन्होंने ऐसा आशंका भी जताया था, उन्हें लगता है कि हैक हो चुकी है। और उन्होंने कंप्लेंट में यह भी लिखा है कि वो जो ट्वीट की गई थी सोशल मीडिया पे, जो ट्वीट की गई थी और जो अटैक के बारे में बताया गया था और जो फ़ोटोज़ अपलोड किए गए थे, इनके बारे में ganesh hiwarkar को मालूम नहीं है। ये उन्होंने साफ-साफ कंप्लेंट में लिखा है। यानी कि ये सच है कि उनका अकाउंट हैक हो गया था और किसी व्यक्ति ने, अ, हैक करके वो फ़ोटोज़ को अपलोड किए थे। तो कंक्लूजन क्या है फ्रेंड्स, बॉटम लाइन क्या है, नतीजा क्या निकल के आया? नतीजा नि-, निकल के आया कि वो जो ट्वीट किया गया था, अटैक की बात की गई थी, वो बिल्कुल सच है, अटैक हुआ था। लेकिन वो जो खून निकला था, अगर वो स्टूडियो का फ़ोटो है तो ये सच नहीं है, और अगर घर का फ़ोटो है तो ये सच है, क्योंकि घर पे अटैक हुआ था, चार लोगों ने अटैक किया था, रॉड से उन पे अटैक हुआ था, पैर से काफ़ी खून निकला था। तो दोस्तों यही इसकी सच्चाई है। मैंने बहुत ही न्यूट्रली, अ, रिसर्च करने की कोशिश की है और निरपेक्ष भाव, भावना से मैंने अ, रिसर्च की है, तो जो सच्चाई निकल के आई वो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। तो दोस्तों, अ, मिलता हूँ अगले वीडियो में, बने रहिएगा मेरे चैनल से। Bye bye.